Hello everyone, I am Ridhiran, you watching Sky Is The Limit. So आज के वीडियो में बेसिकली हम लोग डिस्कस करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक। आज हम लोग डिस्कस करेंगे calcutta university क्या ugc गाइडलाइंस फॉलो करेंगे एंड उसके साथ साथ लास्ट में आपको ये भी बताएंगे कि कब आप लोगों का एग्जाम हो सकता है calcutta university का। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है हर एक calcutta university स्टूडेंट्स के लिए। वो हो सकता है बीएससी, एमएससी, एमटेक, बीटेक हो, तो हर एक स्टूडेंट के लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वीडियो को अंत तक जरूर देखना और अगर इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब मस्ट कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल में आपको कोई भी इंफॉर्मेशन यूनिवर्सिटी रिलेटेड मिलते रहेंगे। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो ये रहा जो आप लोगों को मुझे बताना था university grant commission का गाइडलाइंस। तो चलिए सबसे पहले आपको ये गाइडलाइंस में क्या बोला गया है फिर से एक बार दिखा देते हैं शॉर्टली, बहुत ही जल्दी से। यहाँ पे एक्चुअली बोला गया है आपका यूनिवर्सिटी का कैसे एग्जाम्स हो सकता है। देखिए यहाँ पे पांच आप लोग बोल सकते हैं, अब बोला, बोला गया है पॉइंट में कि कैसे कैसे यूनिवर्सिटीज एग्जाम ले सकते हैं। फर्स्ट में ये बोला गया है कि आप लोग एमसीक्यू बेस्ड और OMR based, open book examination, open choices and lastly assignment and presentation based examination ले सकते हैं। सेकंड में ये बोला गया था कि तीन घंटा का एग्जाम आप लोग दो घंटा में ले सकते हैं। थर्ड में ये बोला गया था कि ऑनलाइन ऑफलाइन जो मोड आप लोगों के लिए अच्छा है वही मोड में आप एग्जाम ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। दोनों आप बोल सकते हैं स्टूडेंट्स के लिए, फर्स्ट ईयर हो सेकेंड ईयर हो, मतलब यूनिवर्सिटी का इंटरमीडिएट जो स्टूडेंट्स है एंड जो टर्मिनल स्टूडेंट्स है दोनों के लिए ही बोला गया है। नंबर फोर में ये बोला गया अगर एग्जाम हो तो आपको सोशल डिस्टेंसिंग का जो रूल्स है वो फॉलो करना पड़ेगा। और नंबर फाइव पॉइंट में ये बोला गया है कि आप लोगों का अगर एग्जाम ना हुआ तो 50-50 मार्क्स डिवीजन हो जाएगा, मतलब प्रीवियस semester से आपको 50% मार्क्स मिलेगा एंड this semester से अभी तक आप लोगों ने जो जो एग्जाम दिया है कॉलेज का इंटरनल एग्जाम्स, वो एग्जाम से आपको 50% मार्क्स मिलेगा, ये अगर एग्जाम आपका ना हो। अब आते हैं क्या यूनिवर्सिटी मतलब calcutta university ये फॉलो करेगा। ये जो पांच यहाँ पे पॉइंट दिया गया है ये पांच पॉइंट क्या calcutta university फॉलो करेगा। देखिए उसका आंसर है येस। क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ, क्योंकि aicte से जो देखिए यहाँ पे फर्स्ट में एक्चुअली मैंने aicte का ही नोटिस यहाँ पे निकाला है। तो देखिए यहाँ पे लास्ट में आप देख सकते हैं ये जो पॉइंट है यहाँ पे लिखा है aicte ने, all the universities deemed to be universities affiliated technical institutes and polytechnics are requested to follow these guidelines. यहाँ पे बोल दिया गया है कि जो यूनिवर्सिटीज़ है, मतलब इंडिया के अंदर कोई भी university deemed to be university affiliated technical institutes and polytechnic colleges को ये गाइडलाइंस जो ugc का गाइडलाइंस है ये मानना पड़ेगा। तो ये आप जान लिए कि आप लोगों को ugc का गाइडलाइंस जो है calcutta university को भी मानना पड़ेगा। अब आते हैं एग्जाम आप लोगों का कब होगा। देखिए एग्जाम आपको प्रोसेस तो पता चल गया कि किस प्रोसेस से एग्जाम हो सकता है। अब हम लोग जानेंगे कि एग्जाम आप लोगों का कब हो सकता है। देखिए यहाँ पे लास्ट में एक पार्ट यहाँ पे बोला गया है, एकदम लास्ट में अगर हम लोग स्क्रॉल करें तो देख सकते हैं यहाँ पे एक चीज़ आपको बोला गया है। यहाँ पे देखिए सेकंड लास्ट पॉइंट देखिए, कॉन्डक्ट ऑफ एग्जामिनेशंस। यहाँ पे टर्मिनल semester मतलब फाइनल ईयर जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए बोला गया है कि एक सात दो हज़ार बीस से पंद्रह सात दो हज़ार बीस के अंदर उन लोगों का एग्जाम होगा, मतलब जुलाई में वो हो सकता है। कोई भी प्रोसेस में, जो मैंने पांच प्रोसेस वहाँ पे आप लोगों को बताया, उस कोई भी प्रोसेस में आप लोगों का एग्जाम हो सकता है। नंबर टू में, नंबर टू में इंटरमीडिएट semester स्टूडेंट्स के लिए बोल दिया गया है कि sixteen seven two thousand twenty से thirty first seven two thousand twenty के अंदर, मतलब जुलाई का सोलह तारीख से जुलाई का थर्टी फर्स्ट तारीख तक आप लोगों का एग्जाम हो सकता है। अब एग्जाम होगा या कैसे मार्क्स डिवाइड होगा वो डिपेंड करता है एकदम कॉलेज के ऊपर और यूनिवर्सिटी के ऊपर। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि वो पांच प्रोसेस में कौन सा प्रोसेस आप लोगों के लिए एप्लीकेबल होगा, उसके लिए आपको यूनिवर्सिटी का लास्ट नोटिस का वेट करना पड़ेगा, जो कि अभी तक आप लोगों का यूनिवर्सिटी का लास्ट नोटिस पब्लिश नहीं किया गया है। अब देखिए रिजल्ट आपको बता देते हैं। रिजल्ट आप लोगों का अगर एग्जाम हुआ, आप बोल सकते हैं जू, जुलाई महीने में, तो आप लोगों के एग्जाम का रिजल्ट निकलेगा फाइनल ईयर स्टूडेंट्स के लिए थर्टी फर्स्ट तारीख को जुलाई का ही, एंड इंटरमीडिएट स्टूडेंट्स के लिए फोर्टीन अगस्त को उनका रिजल्ट निकलेगा। तो ये फॉलो किया जा सकता है calcutta university के लिए भी, पर कौन सा प्रोसेस में आप लोगों का एग्जाम होगा वो कम्प्लीटली डिपेंड करता है कॉलेज के ऊपर। पर अगर कॉलेज आप बोल सकते हैं वो पांच में से कोई भी इंफॉर्मेशन फॉलो करे तो बहुत ही जल्दी आपको calcutta university का जो ऑफिशियल साइट है cu exam dot net, वहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। अगर कोई भी इन्फॉर्मेशन आए, नोटिस आए, मैं तो आप लोगों के लिए वीडियो बना दूंगा। अगर यूनिवर्सिटी रिलेटेड कोई भी वीडियो चाहिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब मस्ट कर लेना, क्योंकि इस चैनल में आपको यूनिवर्सिटी रिलेटेड कोई भी वीडियो मिलते रहेंगे। तो अभी के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो कर देना लाइक और शेयर बहुत ही कीजिए, क्योंकि इस वीडियो को अपने बाकी दोस्त को भी बताना बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, बहुत जल्दी नया वीडियो के साथ फिर से आप लोगों से मुलाकात होगी। तब तक के लिए बाय बाय।